हेलो बच्चों, आप सभी का पुनः हमारे चैनल ideal dev classes में स्वागत है। बच्चों, आज हम आपके लिए एटग्रेड वर्कबुक प्रश्नोत्तरी पुस्तिका लेके आए हैं जो कक्षा 8वीं के लिए और कौन से विषय की है, विषय भाषा भारती। तो चलिए देखते हैं विषय भाषा भारती कक्षा 8वीं एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका। इस पुस्तिका को मध्य प्रदेश राज्य शिक्षा केंद्र भोपाल द्वारा वर्ष 2023-24 के लिए बनाया गया है। और आज हम इस वीडियो के माध्यम से पाठ कौन सा पढ़ेंगे, पाठ 6 भक्ति के पद। चलिए देखते हैं भक्ति के पद पाठ में क्या दिया है, इसके प्रश्नोत्तरी दिए हैं। इन प्रश्नोत्तरी को हल करने से पहले आप पुस्तक का अध्ययन अच्छे से कर लें। पाठ 6 भक्ति के पद, पूर्व तैयारी एवं निर्देश। शिक्षक पद की विभिन्न विधाओं के बारे में बताएं। शिक्षक क्या करेंगे, पद की विभिन्न विधाओं के बारे में बताएंगे। फिर नंबर 2, बच्चों को मात्रिक व वाणिक छंदों का सामान्य परिचय कराएंगे। फिर नंबर 3, हिंदी काव्य परंपरा में भक्तिकाल और उनके उसके प्रमुख कवियों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए प्रेरित करें। नंबर 4 दिया है, पाठ के विभिन्न पदों में आए कठिन शब्द, तद्भव शब्द, उनके तत्सम शब्दों का ज्ञान कराएं, उन्हें श्यामपट्ट पर लिखें। नंबर 4 के नंबर 5 दिया है, पदों का हाव भाव लय के साथ वाचन करें और बच्चों से करवाएं। नंबर 6, पदों का भावार्थ अपने शब्दों में करें तथा विभिन्न प्रसंगों पात्रों के बारे में बच्चों को बताएं। नंबर 7, पदों में निहित काव्य सौंदर्य जैसे रस, अलंकार, छंद, भाषा सौंदर्य पर चर्चा करें। फिर नंबर 8 है, दोहा एवं सोरठा छंद को उदाहरण के माध्यम से बताएं। फिर दिया है, छंद के अंग मात्राओं और उन्हें गिनने का अभ्यास कराएं। तो इस प्रकार से बच्चों आपको ये पूरी तैयारी कैसे शिक्षक के द्वारा कराना ये बताया गया है। अब देखते हैं बहुविकल्पी प्रश्न। बहुविकल्पी प्रश्न क्या कह रहा है, सही उत्तर छांट कर लिखिए। प्रश्न नंबर 1, मात्रिक छंद दोहा में पहले तीसरे, पहले तीसरे, पहले तीसरे, दूसरे और चौथे चरण में कितनी कितनी मात्राएं होती हैं। प्रश्न क्या है आपका, मात्रिक छंद दोहा में पहले और तीसरे, पहले और तीसरा चरण कौन सा कहलाता है, विषम चरण कहलाते हैं, और दूसरे और चौथा चरण समचरण। इनमें कितनी कितनी मात्राएं होती हैं। तो देखिए मात्रिक छंद के दोहा में पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्रा होती हैं और चौथे, दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए, चार ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। ए नंबर तेरह ग्यारह, बी नंबर ग्यारह तेरह, सी नंबर ग्यारह ग्यारह और डी नंबर तेरह पंद्रह। तो इसमें सही आंसर आ जाएगा आपका ए नंबर तेरह ग्यारह, क्योंकि मात्रिक छंद दोहा में पहले और तीसरे चरण में कितनी तेरह तेरह मात्रा और दूसरे और चौथे चरण में कितनी मात्राएं होती हैं ग्यारह ग्यारह, इसलिए तेरह और ग्यारह। तो ए नंबर का ऑप्शन सही हो जाएगा। आपका प्रश्न नंबर 1 कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर 2। प्रश्न नंबर 2 में क्या कह रहा है, चरणवार मात्राओं की दृष्टि से दोहा का विपरीत छंद कौन सा है। ए नंबर चौपाई, बी नंबर सोरठा, सी नंबर कुंडलिया और डी, डी नंबर छप्पय, छपय। तो बताइए सही आंसर क्या होगा। इसका सही आंसर आ जाएगा आपका बी नंबर सोरठा। नेक्स्ट प्रश्न, प्रश्न नंबर 3 देखिए, मेरो मन अनंत कहाँ सुख पावे पद के रचयिता कौन है। A number Surdas ji, B number Mirabai, C number Tulsidas ji और डी नंबर रहीम जी। तो इसका सही आंसर क्या होगा, इसका सही आंसर आ जाएगा आपका ए नंबर सूरदास जी।
नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, कमल का पर्यायवाची नहीं है। ए नंबर नीरज, बी नंबर जलज, सी नंबर अंडज और डी नंबर पंकज। तो इसका सही आंसर आ जाएगा सी नंबर अंडज। अंडज जो है कमल का पर्यायवाची नहीं है, तो सी नंबर का ऑप्शन सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, और कैसे प्रश्न है ये? अति लघु उत्तरीय प्रश्न है। इसमें क्या दिया है? अधर्म का उद्धारक किसे कहा गया है? अधर्म का उद्धारक किसे कहा गया है? तो उत्तर बताएंगे आप, अधर्म का उद्धारक भगवान राम को कहा गया है। प्रश्न क्या था आपका? अधर्म का उद्धार, अधर्म का उद्धार, उद्धारक किसे कहा गया है? तो आप उत्तर बताएंगे अधर्म का, अधर्म का उद्धारक भगवान राम को कहा गया है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं प्रश्न नंबर छः, प्रभु जी तुम घन वन हम मोरा, पंक्ति में घन का अर्थ क्या है? प्रश्न क्या है? प्रभु जी तुम घन वन हम मोरा, पंक्ति में घन का अर्थ क्या है? आपको ये बताना है इस पंक्ति में जो एक घन है, इस घन का अर्थ क्या होता है। तो उत्तर देखिए, प्रभु जी तुम घन वन हम मोरा, पंक्ति में घन का अर्थ है बादल। इसमें घन का अर्थ किससे बताया गया है? घन का अर्थ आप बादल से बताया गया है। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर छः का उत्तर आप लिख सकते हैं। प्रश्न नंबर छः कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर सात, गिरधर नागर किसे कहा गया है? प्रश्न नंबर सात का कह रहा है गिरधर नागर किसे कहा गया है? तो आप उत्तर बताएंगे गिरधर नागर भगवान श्री कृष्ण को कहा गया है। किसे कहा गया है गिरधर नागर? गिरधर नागर भगवान श्री कृष्ण को कहा गया है क्योंकि उन्होंने गोवर्धन पर्वत को धारण किया था। इस प्रकार से आप प्रश्न नंबर सात का उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, अंबुज किसका पर्यायवाची शब्द है? प्रश्न क्या है? अंबुज किसका पर्यायवाची शब्द है? तो आप उत्तर बताएंगे अंबुज कमल का पर्यायवाची शब्द है। इस प्रकार बच्चों आपका प्रश्न नंबर आठ यहाँ पे कंप्लीट होता है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर नौ। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर नौ क्या कह रहा है और कैसा प्रश्न, कैसे प्रश्न है ये? लघुत्तरीय प्रश्न है। रैदास जी की भक्ति किस भाव की है? उदाहरण देकर लिखिए। उत्तर, रैदास जी की भक्ति दास भाव की है। प्रश्न क्या था आपका? रैदास जी की भक्ति किस भाव की है? तो आप उत्तर बताएंगे रैदास जी की भक्ति दस दास भाव की है। उदाहरण, हे प्रभु मैं आपका दास हूँ और तुम मेरे स्वामी हो, अतः मैं दास भाव की भक्ति करता हूँ। इस प्रकार से आप प्रश्न नंबर नौ का उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर दस, मेरो मन अनंत कहाँ सुख पावे, पद के अनुसार सुख कहाँ प्राप्त होता है? प्रश्न क्या है? मेरो मन अनंत कहाँ सुख पावे, पद में पद के अनुसार सुख कहाँ प्राप्त होता है? तो उत्तर देखिए, सूरदास जी ने कृष्ण से अपनी अनन्मय भक्ति को दर्शाते हुए कहते हैं कि मेरा मन दूसरी जगह कहाँ सुख प्राप्त कर सकता है। जिस प्रकार समुद्री जहाज पर पक्षी समुद्र में चलते जहाज से उड़कर अन्यत्र सहारा ना पाकर फिर भी उसी पर वापस आ जाता है, उसी प्रकार मेरे मन को भी अन्यत्र सुख की प्राप्ति नहीं हुई है। इस प्रकार से आप प्रश्न नंबर दस का उत्तर लिख सकते हैं। इसका नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर ग्यारह। चलिए देखते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह क्या कह रहा है। तुलसीदास जी ने अपने पद में किस किस के उद्धार का उल्लेख किया है? प्रश्न क्या है? तुलसीदास जी ने अपने पद में किस किस के उद्धार का उल्लेख किया है? तो उत्तर देखिए, तुलसीदास जी ने अपने पद में पक्षी, मृग, वाघ, पाषाण, वृक्ष, जड़ आदि के उद्धार का उल्लेख किया है। तो इस प्रकार आप प्रश्न नंबर ग्यारह का उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर बारह, खर्चे नहीं कोई चोर न लेवे, दिन दिन बढ़त सवाओ सवायो, पद के संदर्भ में इस पंक्ति का अर्थ लिखिए। देखिए जो आपकी पंक्ति दी है, खर्चे नहीं कोई चोर न लेवे, दिन दिन बढ़त सवायो, पद के संदर्भ में इस पंक्ति का अर्थ क्या है आपको बताना है। तो उत्तर देखिए, मीरा जी कहती हैं कि भक्ति रूपी संपत्ति, भक्ति रूपी संपत्ति बहुत ही अजब है, जिसे किसी भी तरह से खर्च नहीं किया जा सकता, इसे कोई चोर भी चोर भी नहीं चुरा सकता। यह भक्ति रूपी धन दिन प्रतिदिन सवाया होकर बढ़ता है, बढ़ता ही रहता है, घटता नहीं है। तो इस प्रकार से आप प्रश्न नंबर बारह का उत्तर को लिख सकते हैं। नेक्स्ट अगला प्रश्न आता है आपका प्रश्न नंबर तेरह। प्रश्न नंबर तेरह में क्या कहा है, भक्त रैदास ने भगवान से अपना संबंध स्थापित करते हुए किस किस से अपने को जोड़ा है? तो उत्तर देखिए इसका, रैदास ने भगवान से अपना संबंध स्थापित करते हुए प्रभु को चंदन, प्रभु को चंदन स्वयं को पानी, प्रभु को बादल स्वयं को मोर, प्रभु को चंद्रमा स्वयं को चकोर पक्षी, प्रभु को दी, दीपक स्वयं को बाती, प्रभु को मोती और स्वयं को उसमें पिरोया जाने वाला धागा मानकर उसने अपना संबंध जोड़ा है। इस प्रकार से बच्चों आप ये प्रश्न नंबर तेरह जो दीर्घोत्तरी प्रश्न था इसका उत्तर लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आपका प्रश्न आता है प्रश्न नंबर चौदह। प्रश्न नंबर चौदह में क्या कह रहा है, मेरो मन अनंत कहाँ सुख पावे, पद की व्याख्या आठ दस वाक्यों में लिखिए। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। इस पद्यांश के माध्यम से सूरदास जी कहते हैं कि मेरा मन प्रभु के अलावा और कहाँ सुख प्राप्त कर सकता है, और कमल के समान नेत्र वाले श्री कृष्ण भगवान से कोई अन्य भगवान श्रेष्ठ नहीं है। ऐसे देवता से हटकर यदि कोई दूसरा ध्यान करता है तो उससे बड़ा मूर्ख इस दुनिया में कोई नहीं है। वह उसी मूर्ख के समान है जो प्यास लगने पर मीठे सागर को छोड़कर कुएं की तलाश करता है। इस प्रकार से आप प्रश्न नंबर चौदह का उत्तर लिख सकते हैं। इस यहाँ पे आपका प्रश्न नंबर चौदह कंप्लीट होता है। इस प्रश्न के साथ ही जो आपका पाठ था, पाठ कौन सा पाठ था, पाठ छः भक्ति के पद कंप्लीट होता है। बच्चों हमने जो भक्ति के पद के बहुविकल्पी प्रश्न, अति लघुत्तरीय प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्न और दीर्घोत्तरीय प्रश्नों के उत्तर बताए। ये प्रश्न आपको अच्छे लगे हों तो आप हमारे चैनल ideal dev classes को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एवं अन्य ग्रुप में शेयर जरूर कीजिए।